ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayan Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत श्री गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा विरचित Sri Ram Charit Manas की उत्तरकांड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब प्रभु के सानिध्य को कौन छोड़ना चाहते हैं, इसके बावजूद भी जैसे समय के साथ साथ जहाँ जो जाना है वहाँ तो जाना ही है। अब प्रभु से विदाई लेके जाते वक्त क्या क्या हुआ, सबसे पहले गोस्वामी तुलसीदास जी के शब्दों में पद देखेंगे, पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। सुनि प्रभु बचन मगन सब भय, को हम कहाँ बिसरि तन गए। एकटक रहे जोरि कर आगे, सकहि न कछ कहीं अति अनुरागे। परम प्रेम तिन्ह कर प्रभु देखा, कहा विविधि विधि ज्ञान विशेषा। प्रभु सन्मुख कछ कहन न पारही, पुनि पुनि चरण सरोज निहारही। तब प्रभु भूषण बसन मगाए, नाना रंग अनूप सुहाए। सुग्रीवहि प्रथम ही पहिराए, बसन भरत निज हाथ बनाए। प्रभु प्रेरित लक्ष्मण पहिराए, लंकापति रघुपति मन भाए। अंगद बैठ रहा नहीं डोला, प्रीति देख प्रभु ताहि न बोला। जामवंत नीलादि सब पहिराए रघुनाथ, हिय धरि राम रूप सब चले नाई पदमात। तब अंगद उठ नाई सिर सजल नयन कर जोरी, अति विनीत बोलेव बचन मनहु प्रेम रस बोरी। अब देखिए प्रभु के वचन सुनने के बाद क्या क्या हुआ। सुनि प्रभु बचन मगन सब भय, को हम कहाँ बिसरितन गए। एकटक रहे जोरी कर आगे, सकहि न कछ कहीं अति अनुरागे। देखिए प्रभु श्री रामचंद्र जी के वचन सुनकर सबके सब प्रेम मग्न हो गए। हम कौन हैं और कहाँ हैं, यह देख की सुध भी भूल गई। वे प्रभु श्री रामचंद्र जी के सामने हाथ जोड़कर टकी लगाए देखते ही रह गए। अत्यंत प्रेम वश के कारण कुछ नहीं कह सकते हैं। परम प्रेम तिन्ह कर प्रभु देखा, कहा विविध विधि ज्ञान विशेषा। प्रभु सन्मुख कछु कहन न पारही, पुनि पुनि चरण सरोज निहारही। प्रभु ने उनका अत्यंत प्रेम देखा, तब उन्हें अनेकों प्रकार से विशेष ज्ञान का उपदेश दिया। प्रभु के सम्मुख वे कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि श्रीमन नारायण के सामने क्या कह सकते, उनका दर्शन ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है। बार बार प्रभु के चरण कमलों को देखते हैं। तब प्रभु भूषण बसन मगाए, नाना रंग अनूप सुहाए। सुग्रीव ही प्रथम ही पहिराए, बसन भरत निज हाथ बनाए। तब प्रभु ने अनेक रंगों के अनुपम और अत्यंत सुंदर गहने कपड़े मंगवाए। सबसे पहले भरत जी ने अपने हाथ से संवार कर सुग्रीव को वस्त्राभूषण पहनाए। प्रभु प्रेरित लक्ष्मण पहिराए, लंकापति रघुपति मन भाए। अंगद बैठ रहा नहीं डोला, प्रीति देख प्रभु ताहि न बोला। फिर प्रभु की प्रेरणा से श्री लक्ष्मण जी ने लंकापति विभीषण जी को गहने कपड़े पहनाए, जो श्री रामचंद्र प्रभु जी के मन को बहुत ही अच्छे लगे, मतलब बहुत प्रसन्न हो गए हैं प्रभु। अंगद बैठ ही रहे, वे अपनी जगह से हिल तक नहीं, क्योंकि इसलिए हिले नहीं, वो देख रहे हैं प्रभु का दर्शन से वंचित नहीं होना चाहते। उनका उत्कट प्रेम देखकर प्रभु ने उनको पहले नहीं बुलाया। जामवंत नीलादि सब पहिराए, रघुनाथ हिय धरि राम रूप सब चले नाई पदमात। जाम्बवान और नील आदि सबको श्री रामचंद्र जी ने स्वयं भूषण आभूषण और वस्त्र पहनाए। वे सब अपने हृदयों में प्रभु श्री रामचंद्र जी के रूप को धारण करके उनके चरणों में मस्तक नवा कर चले।
तब अंगद उठ नाई सिर सजल नयन कर जोरी, अति विनीत बोलेव बचन मनहु प्रेम रस बोरी। तब अंगद उठकर पूर्णतः सिर नवाकर, मतलब सिर झुकाकर बता रहे हैं, नेत्रों में जल भरकर और हाथ जोड़कर अत्यंत विनम्र तथा मानो प्रेम के रस में डुबोए हुए अत्यंत मधुर वचन बोले। क्या बोले हम अगले पद में देखेंगे। इस पद का और एक बार संक्षेप में मैं अर्थ बताना चाहता हूँ। प्रभु श्रीमन्नारायण श्री रामचंद्र जी के वचन सुनते ही सब के सब अत्यंत प्रेम मग्न हो गए। हम कौन और कहाँ हैं इसका ज्ञान ना रहा, देह की सुध बुध भी भूल गई। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सामने सब अत्यंत प्रसन्नता से हाथ जोड़कर वे एक टक देखते ही रह गए। प्रेमाधिक्य के कारण मुख से वचन नहीं निकलते। जब प्रभु ने उनके प्रेम की उत्कंठता देखी, उन्हें तरह तरह से विशेष ज्ञान का उपदेश दिया। प्रभु के सम्मुख उन्हें कुछ कहते नहीं बनता। वे बार बार प्रभु के चरण कमलों को निहारते हैं, अर्थात देख रहे हैं, दर्शन कर रहे हैं। तब प्रभु ने रंग बिरंगे के अनुपम और सुंदर आभूषण और वस्त्र मंगवाए। श्री भरत जी ने अपने हाथ से संवार कर सबसे पहले सुग्रीव जी को वस्त्राभूषण पहनाए। फिर प्रभु की प्रेरणा से श्री लक्ष्मण जी ने विभीषण जी को, अर्थात लंकापति विभीषण जी को आभूषण वस्त्र पहनाए, जो श्री रघुनाथ जी के मन को अत्यंत प्रिय लगे। अंगद बैठे ही रहे, वे अपनी जगह से हिले डुले तक नहीं, एकदम प्रभु श्री रामचंद्र जी का दर्शन कर रहे हैं। उनके प्रगाढ़ और अत्यंत प्रेम को देखकर प्रभु ने उन्हें नहीं बुलाया। जाम्बवान, नील आदि सबको श्री रामचंद्र जी ने स्वयं वस्त्राभूषण पहनाए। वे सब अपने हृदयों में श्री रामचंद्र जी के स्वरूप को धारण कर उनके चरणों में सिर नवाकर चले। तब अंगद ने उठकर अपना मस्तक नवाकर, नेत्रों में आंसू भरकर और हाथ जोड़कर अत्यंत विनम्र तथा मानो प्रेम रस में डुबोए हुए मधुर वचन कहे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।